राश्टपती भवन के दरबार हॉल में गुरुवार को पद्म आवाट्स तिये गए या पद्म आवाट्स वित्रन का दूसरा हिस्सा थे इस दौरान राश्पती द्रौपती मुर्मु ने दो पद्म विभूशन नो पद्म भूशन और चपन पद्म श्री पुरसकार प्रदान किये इस मौके पर पी एम मोदी ग्रिमंद्री अमिच शा और पुरसकार विजटाओं को परिजन भी शामिल हुए समारो का सबसे भावक और गर्व से भरा पल शोशल वरकर डौक्टर केस राजनना को पद्म श्री अवाड दे जाने का था डौक्टर राजनना ने पोलियों के कारण अपने हाथ पैर गवा दिये थे बावजूद इसके विब मेकानिकल इंजीनिरिंग बने पर आलंपिलिक में गोल जीता साथी कई दिव्यांगों को रोजगार दिया राजनना ने आवाड लेने से पहले पीम मोधी का शुक्रिया किया डाईस पर चड़ने से पहले उनने प्रणाम किया और उसके बाद राजपती से आवाड लिया समारों के बाद आमिट शा ने अपने घर पर जेनार होस्ट किया जिसमें रामचरन तेज चिरनजीवी वेजनती माला समेट पद में पुरसकार विजेता शामिल हुए